मुम्रा कवसा में जिस तरह से अस्पतालों के तरफ से लापरवाही बढ़ते जा रही है चाहे वो बुर्हानी होस्पिटल हो या फिर रह्मानिया या बिलाल होस्पिटल हो या प्राइम होस्पिटल हो अस्पतालों में मरीजों को भरती नहीं किया जा रहा है इसी लापरवाही से 13 साल की बच्ची नकीबा की मौत हो गई मगर इस पर अब मुम्रा करवा के आमदार और कैबिनेट मंत्री जितेंडर आभाड ने कड़ा रूप अपनाया है और जारीकर मुम्रा कवसा के सभी अस्पतालों को ICU चालू करने को कहा है और जो भी मरीज उन अस्पतालों तक जाते हैं उनको भरती कराया जाएगा आभाड ने ये भी कहा है कि आज शहर को अस्पतालों की जरूरत है तो हॉस्पिटल बंद करके बैटे हुए है ये बिल्कुल गलत है ये मेरा शहर है इसलिए मुझे फिक्र है सुन्ये कैबिनेट मंत्री जितेंद्र अभाड ने आडियो जारी कर क्या कहा है परसोरात को बड़े मस्जित के इमाम साब अमरुत नगर के बड़े मस्जित के इमाम साब की लड़की गुजर गई मैं सभी मुमरा के हॉस्पिटल ओनर्स को ये आडियो भीजना चाहता हूँ आठ घंटे इमाम साब अपने बेटी को गोद में लिए हॉस्पिटल का दरवाजवाग खटखटा रहे थे ना किसी ने हॉस्पिटल खोला ना किसी ने आईसियू ना किसी ने ऑक्सिजन दिया और उस लड़की की मौत हो गई उसके मा के उपपर क्या गुजरी होगी उसके बहन के उपर क्या गुजरी होगी शायद उसका अंदज आपको नहीं सुबह उस बहन का पांच बजे मुझे मेंसे जाया इसका मतलब कि उराद बरस भी नहीं होगी कि हमें ने आई चाहिए मुझे बुरा इस बात का लग रहा है कि जिस शहर ने आपको पाला पोसा बड़ा किया आपको शोहरत दिया, आपको इज़त दिया, आपको पैसा दिया उस शहर को जब जरूरत है तो आपने हॉस्पिटल बंद करवा दिया ये बहुत बुरी बात है अच्छे वक्त में तो सभी साथ देते हैं लेकिन उम्मीद ये है कि बुराई में जब अंदेरा चाया हुआ है तब हॉस्पिटल हर हॉस्पिटल चालो रखना चाहिए मैं आज आपको जितेनरा आवाड होने के रिष्टे में, नाते में आपसे मैंने बहुत लाड़ प्यार, महबबत से बाते की है पिछले दस बारा सालों में हमारा जो सम्मंद हुआ है उसमें हम बहुत याराना रखते थे अपने आप में पर ये अच्छी बात नहीं कि अपने हॉस्पिटल बंद करवा दिया कल सुरज निकलेगा, कल अंदेरा दूर होके उजाले के तरफ हम जाएंगे फिर आपको क्या लगते हैं, आपका हॉस्पिटल ऐसे ही शुरू होने दूँगा हजारे मुहजारों मुसीबत खड़ी कर दूँगा अगर आपको लोगों की जान की कीमत नहीं है तो फिर आपकी चिंता हम क्यों करें लोग मर रहे हैं आईसियू नहीं है पूरे शहर में लोगों को और भी बहुत सारी बीमारिया है उसके लिए कोई इलाज नहीं है और आप डॉक्टर्स मजा ले रहें वजा कोई भी हो लेकिन मेरे शहर को मुझे संभालना चाहिए बुराई के वक्त में अंधेरा जब फैला हुआ है तो मेरा हाथ उनको उनके आसू पोचने के लिए तयार होने चाहिए उनके जब वो आज दुख में है जब वो आज किसी अगर मसले में फश जाते हैं कोई बीमारी हो जाती है तो मैं उनको बचा लूँगा ये काम परवर्दिगार ने आपके हाथ में सोपने के बाद अगर आप उसका सही इस्तमाल नहीं करते हो तो इसको क्या समझना चाहिए ये आपको अच्छा लगे न लगे लेकिन मैं सक्त सब्दों में कहना चाहता हूँ कि हस्पिटल शुरू कर दो वज़ा मत बता हुझे कोई वज़ा बताने की जरूरत नहीं है लेकिन आप हस्पिटल शुरू कर दो हम बैठेंगे साथ में बैठेंगे जो भी मुसीबते हैं उसमें से रस्था निकालेंगे लेकिन आप हस्पिटल शुरू कर दो और अगर आप हस्पिटल नहीं शुरू करोगे तो जनता की तरफ से मुझे आवाज उठाना पड़ेगा और फिर आपको मालूम है कि जो आदमी कोविड को न घबराते हुए जनता के लिए जनता के बीच में जाता था वो शायद ही किसी से अब ड़ेगा तो आप ये काम करिए हस्पिटल शुरू कर दीजे इतनी ही दोनों हाट जोड़ के आपके पास में बिदंती करता हूँ ताजा तकि खबरों के लिए हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें और विल आइकॉन दबाना न भूले अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें